नमस्कारू वन इंडिया हिंदी में आपका सुपागत है केंदर शासित प्रदेश चंडीगण में करोना महामारी से बचाओ के लिए रोजाना कई सेंटरों पर वैक्सीन लगाई जा रही है अब यहां 18 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को भी PGIMER वैक्सीन सेंटर में डोस दी जा रही है वैक्सीन का इंजेक्शन लगवाने के बाद एक यूवक ने कहा मेरे लिए ये बहुत अच्छा अनुभव था मैं जाता हूँ कि COVID-19 से बचने के लिए सभी को वैक्सीन लगवानी चाहिए लोग स्वायम सेंटर पर आए और मीडिया भी उन्हें वैक्सीन के बारे में जाग रूप करें च्छे से आठ हफते के बीच में किया गया और अब जो ये डिउरेशन है जो यूनाइटिट किंगडम में स्टडीज हुई है सेंटिफिक स्टडीज हुई है उसके बेस पे और यूके की जो रिकॉमेंडेशन है पैनल की उसके बेस पे इस गेप को बढ़ाके बारा से सोला हफते किया गया है सेकिन्ड वेव का जो पीक है वो आचुका है और इस महिने के अंतक ये काफी आसान हो जाएगा वैसे भी हम लोगों ने जैसे होस्पिटल में और चंदिगड में देखा है जो नंबर सीरियस केसीज और स्वियर केसीज का आना थोड़ा कम हो चुका है दो तिन दिन से और मैं समता हूं कि डेफिनेटली जो इसका पीक आ चुका है और अब ये फ्लेट हो जाएगा और डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा मिली जानकारी के मुताविक चंदिगड प्रशासन द्वारा कोविड कर्फ्यू से जुड़ी पाबंदियों को 18 माई तक बढ़ा दिया गया नोटिफिकेशन में बताया गया है कि कोरोना वाइरस संक्रमन की गंभीर स्थिती के मद्देनजर यूटी में कुछ नए बदलाव भी किये गए भीड न जुटे इसलिए अब शादियों में केवल 20 लोग ही शामिल हो सकते हैं पहले ये संख्या 50 थे वहीं अब अन्तिम संसकार में 20 की जगया केवल 10 लोग ही शामिल हो सकते हैं 10 मई को पंजाब राजभवन में आयुजित कोविड वार रूम मीटिंग के दोरान अधिकारियों से चर्चा कर प्रशासक वीपी सिंग बदनौर ने आदेश जारी किये वर्दलब है कि 20 के प्रशासनिक अधिकारी ने कहा गयर जरूरी दुकाने अभी बंद रहेंगे नाइट कर्फ्यू शाम 6 बज़े से सुभ़ 5 बज़े तक जो है वो आगे भी जारी रहेंगे पाबंदी आगे बढ़ाने का कारण संक्रमन का कम नहीं होना रहा केस अभी भी कम नहीं हुए है उन्होंने आगे कहा नौन एसेंशिल आइटम सेल करने वाली सभी दुकाने बंद रहेंगे यानि सभी छोटी बड़ी मार्केट 18 मई तक बंद रहेंगे इस खबर में फिलाल इतना तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया हिंदी के साथ